हेलो एस्पिरेंट्स, स्वागत है एक बार फिर से आप लोगों का parcham classes में। आज की क्लास में हम लोग SMILE Scheme के बारे में डिस्कस करेंगे। ये स्काई SMILE Scheme जो है वो कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर आता है और किन किन लोगों को बेनिफिट होता है इस स्कीम से। बहुत ही बेहतरीन ये स्कीम है, बहुत ही एक एक नया तरीके की सोच है सरकार की, ठीक है। तो आपको कुछ तो इमेजेस से ही समझ आ रहा है, smile scheme for transgender and beggar community. लेकिन इसके अंदर सिर्फ ट्रांसजेंडर एंड बेगर ही इंक्लूड नहीं होते, एस सी एस टी और पीडब्ल्यूडी यानी कि पर्सन विद डिसेबिलिटी, ये लोग भी इंक्लूड होते हैं। क्या क्या है इस स्कीम के अंदर डिटेल में डिस्कशन करेंगे और इसको समझने के बाद आपको इस क्वेश्चन का आंसर बहुत आराम से मिल जाएगा, आप इस क्वेश्चन का आंसर बहुत आराम से कर सकेंगे, ठीक है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपको एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मैं दे रही हूँ। parcham classes पे SSC का टारगेटेड 2024 का बैच आ चुका है। आप लोग कंप्लीट जीए का सेक्शन रिकॉर्डेड फॉर्मेट में सुन सकते हो। हमारी पूरी टीम ने बहुत ही बेहतरीन इसमें काम किया है। डाउनलोडेबल पीडीएफ्स आपको मिलेंगी इसमें, live problem solving session, detailed previous year questions with 10 mock test practices आपको मिलेंगी, ठीक है। तो ये सारे फीचर्स के साथ हमारा जो कोर्स है वो ऐप पे आ चुका है, आप लोग एनरोल कर सकते हैं। अब क्या है स्कीम में उसको देखते हैं। देखो, जो SMILE Scheme है ये किसको सपोर्ट कर रहा है, पहले तो ये देखो, ये मार्जिनलाइज्ड लोगों को सपोर्ट कर रहा है। अब मार्जिनलाइज्ड लोगों में कौन-कौन आ जाते हैं, मार्जिन्स पे कौन है, किनको सारी फैसिलिटी नहीं मिल पा रही है सोसाइटी में, एस सी एस टी, ठीक है, जो डिसेबल लोग हैं वो, फिर जो ट्रांसजेंडर्स हैं वो, जो Beggars हैं वो, वो सब मार्जिन एरिया के अंदर आते हैं, सब मार्जिनलाइज्ड लोग हैं, वल्नरेबल लोग हैं। तो उनकी मदद के लिए ये स्कीम आई है। Ministry of social justice and empowerment ने इसको लॉन्च किया है। कब लॉन्च किया है? 12 फरवरी 2022 को। इसके अंदर दो subscheme और है, one for transgender person, one for person engaged in begging. एक तो Beggars के लिए और ट्रांसजेंडर के लिए इसके अंडर, इसके अंदर इंक्लूड है दो subscheme और, ठीक है। ये तो एस सी एस टी और पर्सन विद डिसेबिलिटी, और इसी स्कीम के अंडर दो subscheme और है, वो कौन सी है वो हमने देखा। SMILE aim to provide comprehensive support देती है, रिहैबिलिटेशन की सपोर्ट देती है इन इंडिविजुअल्स को, इनको counselling, skill development, education, financial support, entrepreneurship, इन सब कामों को सिखाती है ये स्कीम इन सभी लोगों को, ठीक है। ये SMILE Scheme है क्या? ये सपोर्ट देती है लाइवलीहुड के लिए और एंटरप्राइज के लिए। किनको? एस सी एस टी, डिसेबल, ट्रांसजेंडर और बेगर्स लोगों को, ठीक है। ये जॉब की ट्रेनिंग देते हैं, funding देते हैं, बिजनेस की एडवाइस देते हैं, इक्विपमेंट्स देते हैं, जिन जिन नेसेसरी टूल्स की जरूरत है कोई बिजनेस करने में वो सारी फैसिलिटी देते हैं, ठीक है। प्राइमरी objective क्या है? गरीबी को हटाना, क्योंकि जितने भी सेक्शन मैंने आपको बताए, SC, ST, disable person या फिर मैं कहूँ ट्रांसजेंडर या बैगर, सब पुअर कैटेगरी के अंदर है। अब पुअर कैटेगरी के अंदर है तो कहीं ना कहीं हमारी पॉवर्टी इनकी वजह से बढ़ नहीं, कम नहीं हो पा रही है। तो हमें इन पे खासा ध्यान देके पॉवर्टी को एलिविएट करना है, पॉवर्टी को कम करना है, इन लोगों के लिए लाइवलीहुड और एंटरप्रेन्योरशिप की अपॉर्चुनिटीज को लाके, ठीक है। इसमें इन लोगों को एम्पावर किया जाएगा। फोकस किस किस पे किया जा रहा है? एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी यानी पर्सन विद डिसेबल्स पे। इनको फाइनेंशियल हेल्प देंगे। इस स्कीम का फोकस है इन लोगों को फाइनेंशियल हेल्प देना और इनके खुद के एंटरप्राइज किन किन फील्ड में, agriculture and allied activities, handicraft and handlooms, micro and small enterprises, tourism and hospitality, information and communication technology, in fields के अंदर अगर ये कोई बिजनेस करते हैं और उस बिजनेस से रिलेटेड इनको किसी नॉलेज की, किसी फंड की, किसी टेक्नोलॉजी की, किसी इक्विपमेंट की अगर नीड है तो भारत सरकार इनकी मदद करेगी इन फील्ड्स के अंदर। स्कीम जो है ट्रेनिंग भी देती है इनको ये काम करने के लिए, कैपेसिटी बिल्डिंग की सपोर्ट भी देते हैं इनको, ठीक है। अब ये जो ट्रेनिंग है वो इनको कौन देता है? या तो एनएसएफडीसी वाले, ये सरकारी डिपार्टमेंट होता है ट्रेनिंग देने के लिए, या बाकी एक्रेडिटेड ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशंस इनको ट्रेनिंग देते हैं, एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट की, बिजनेस प्लानिंग की, मार्केटिंग की, इन सब की ट्रेनिंग इनको दी जाती है। फिर उसके बाद इसका objective क्या है? It has following objectives. क्या क्या? एक तो हमें इंप्रूव करना है, वोकेशनल एजुकेशन देना है इन मार्जिनलाइज्ड इंडिविजुअल्स को, हमें इन्हें मॉनेटरी सर्विसेज प्रोवाइड करानी है, लोन यानी कि क्रेडिट प्रोवाइड कराना है, एंटरप्रेन्योरशिप इन लोगों में बढ़ाना है, इनका लाइवलीहुड ऑप्शन सस्टेन्ड करना है, मतलब लंबे समय तक इनका लाइवलीहुड चलता रहे। सोशल इंक्लूजन, समाज में इनको अलग थलग काट के रखा हुआ है, इनका सोसाइटी में फिर से इंक्लूजन हमें लेके आना है, ठीक है, इन कम्युनिटीज का। अब ये objective हमने देखे, इसके फीचर क्या है? एक तो इसके अंदर स्किल डेवलपमेंट दी जाती है, इसके अंदर फाइनेंशियल सपोर्ट दी जाती है, एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट दिया जाता है, ठीक है। फिर मार्केट के लिंकेजेस के आपने जो प्रोडक्ट्स बनाए हैं वो किस तरीके से आपको बेचने हैं और कहां-कहां आपके ये प्रोडक्ट्स बिक सकेंगे, इन सब के लिए ये उनको एक रास्ता सुझाते हैं, यानी कि मार्केट लिंकेज देते हैं। और कैपेसिटी बिल्डिंग, आपका सामर्थ्य बढ़ाया जा रहा है, आपको ट्रेनिंग दी जा रही है, कैसे आप काम करेंगे, लोन को कैसे वापस करेंगे, ये सारी चीजें इनको अवेयर करवाया जा रहा है वर्कशॉप के माध्यम से, ट्रेनिंग के माध्यम से इनकी नॉलेज और इनकी स्किल को, इनकी एजुकेशन को प्रमोट किया जा रहा है। अब इसमें एलिजिबल कौन होंगे?
जो भी लोग शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं वो इंडिविजुअल एलिजिबल है, लेकिन उनकी जो फैमिली इनकम है वो तीन लाख से ज्यादा एनुअली, पूरे साल में तीन लाख से ज्यादा फैमिली इनकम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। या कोई ऐसा पर्सन, ऐसा पर्सन जिसका जो, जिसके घर में जो प्राइमरी ब्रेड विनर था, जो मेन कमाने वाला व्यक्ति था, उसकी कोविड नाइनटीन की वजह से डेथ हो गई है और उसके परिवार की इनकम तीन लाख से कम है और वो एक एससी कास्ट से बिलोंग करता है, तो वो इस स्कीम के लिए एलिजिबल है, SMILE Scheme के लिए एलिजिबल है। या फिर वो ट्रांसजेंडर है या बैगर कम्युनिटी से है तो भी वो इसके लिए एलिजिबल है, ठीक है। तो ये सारे क्राइटेरिया आपको पूरे करने हैं। अब जो एक्सपायर हुआ है, जो आपका प्राइम ब्रेड विनर था, जो मेन घर का मुखिया था कमाने वाला, अगर उसकी डेथ हो गई कोविड नाइनटीन की वजह से, तो आपको उसका डेथ सर्टिफिकेट जमा करवाना पड़ेगा। और वो जो डेथ सर्टिफिकेट है वो किसके द्वारा अप्रूव्ड होना चाहिए? जो डेथ सर्टिफिकेट है वो या तो ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर के द्वारा अप्रूव्ड होना चाहिए या जो लोकल म्युनिसिपल बॉडी है, नगर निगम, उनके द्वारा, ये नगर पालिकाओं के जो ऑफिसेज होते हैं उनके द्वारा ये अप्रूवल होना चाहिए। ऐसे ही किसी का डेथ सर्टिफिकेट नहीं चलेगा। funding कहाँ से मिलती है? भारत सरकार ग्रांट देती है हंड्रेड परसेंट। ग्रांट का मतलब लोन नहीं है। लोन में तो क्या होता है, प्रिंसिपल अमाउंट भी और इंटरेस्ट अमाउंट भी आपको वापस देना है। ग्रांट में क्या है, एक गिफ्ट की तरह है। हंड्रेड परसेंट ग्रांट जो है इसमें भारत सरकार देती है, लेकिन मैक्सिमम पांच लाख रुपए पर यूनिट ही देगी। अब हंड्रेड परसेंट अगर दस लाख बन रहा है, आपने कोई ऐसा बिजनेस चला लिया जिसमें दस लाख रुपए की funding लगेगी, तो भारत सरकार आपको मैक्सिमम पांच लाख ही देगी। अब आपके प्रोजेक्ट कॉस्ट का नाइन्टी परसेंट जिसने आपको ट्रेनिंग दी है, यानी एनएसएफडीसी वाले ये देते हैं, लेकिन ये नाइन्टी परसेंट भी साढ़े चार लाख से ज्यादा नहीं होना चाहिए पर यूनिट। बचा हुआ दस प्रतिशत आपको खुद को अपना पैसा लगाना है। दस परसेंट पैसा आपका, नब्बे प्रतिशत ट्रेनिंग वाले लोन देंगे। ये ग्रांट नहीं दे रहे, ये लोन देंगे। भारत सरकार ग्रांट दे रही है, लेकिन एनएसएफडीसी वाले आपको लोन देंगे और लोन के जो इंटरेस्ट रेट लगेगा वो बारह परसेंट पर एनम लगेगा, एक साल में बारह परसेंट लगेगा। beneficiary बचा हुआ दस परसेंट जो है वो पैसा लगाएगा। अब इसके अंदर जो subscheme है, दो subscheme, एक तो ट्रांसजेंडर के लिए और एक बेगर्स के लिए। जो ट्रांसजेंडर्स के लिए है, नाम है central sector scheme. Central sector का मतलब मैंने बताया था हंड्रेड परसेंट funding भारत सरकार करेगी। Central sector scheme, comprehensive rehabilitation for welfare of transgender person. इसमें क्या होगा, कोई भी ट्रांसजेंडर स्टूडेंट जो नाइन्थ से लेके पोस्ट ग्रेजुएशन तक पढ़ाई कर रहा है उसको स्कॉलरशिप दिया जाएगा भारत सरकार की तरफ से। इनको स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम और लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटीज भी मिलेगी। इनको हेल्थ केयर सर्विसेज भी मिलेगा अगर इनको कोई सर्जरी करानी है जेंडर रीएफर्मेशन के लिए। इनको घर शेल्टर मिलेंगे जिनको हम गरिमा गृह के नाम से जानते हैं। गरिमा मतलब आपकी इज्जत से जुड़ा हुआ है, गरिमा गृह के नाम से जानते हैं इनके शेल्टर्स को।
Transgender protection cells setup किए जाएंगे हर स्टेट में, ताकि इनके अगेंस्ट जो ऑफेंसेस हो रहे हैं, जो इनके अगेंस्ट सोसाइटी के अंदर गलत काम हो रहे हैं, उनको मॉनिटर किया जा सके। ऐसे अलग से ट्रांसजेंडर सेल्स हर स्टेट में एस्टैब्लिश किए जाएंगे। ये ई सर्विसेज को डेवलप करेगा, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक सर्विसेज को, ताकि ट्रांसजेंडर कम्युनिटीज को किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो। ये तो था ट्रांसजेंडर के लिए। अब बैगर कम्युनिटी के लिए सेंट्रल सेक्टर स्कीम है जो SMILE Scheme की ही subscheme है। समझना, बैगिंग के लिए क्या है, एक तो सर्वे कंडक्ट किया जाएगा और यूं देखा जाएगा कितने लोग बैगिंग में लगे हुए हैं। ये उनकी एक्टिविटीज को देखेंगे, कहां-कहां वो लोग बैगिंग कर रहे हैं, और उनको सर्विसेज प्रोवाइड कराई जाएगी, उनको घर प्रोवाइड किया जाएगा कि चलो ठीक है जो भी तुम कर रहे हो, पर एटलीस्ट आपके सिर पे छत तो हो, एक शेल्टर प्रोवाइड करवाया जाएगा, ठीक है, ताकि सेफ और सपोर्टिव एनवायरनमेंट उनको मिल सके। और उनको भी सपोर्ट दिया जाएगा रिहेबिलिटेशन के लिए, रीसेटलमेंट के लिए, ठीक है। It aims to help them break the cycle of begging and reintegrate into mainstream society. उनकी बैगिंग छुड़वा के उनको अलग-अलग कामों में लगा के इनको सोसाइटी की मेन स्ट्रीम में वापस लाना इस subscheme का मकसद है। तो उम्मीद करती हूं आपको ये पूरी स्कीम समझ आ गई है। अब एक और इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, इकोनॉमिक्स और पॉलिटी का बिल्कुल ग्राउंड से, बिल्कुल जीरो से हाई लेवल का ये कोर्स मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। बहुत सारे स्टूडेंट्स ने बहुत पॉजिटिव रिव्यूज दिए हैं, बहुत सारे एग्जामिनेशन भी क्रैक किए हैं इन कोर्सेज से। आप लोग भी नेक्स्ट हो सकते हैं। सारे के सारे जो टॉपिक्स हैं बिल्कुल बेसिक से उठाए गए हैं, सारे रिकॉर्डेड लेक्चर आपको मिलेंगे, पीडीएफ्स मिलेंगी साथ में, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स मिलेंगे, मॉक टेस्ट प्रैक्टिसेस मिलेगी, और कोई डाउट आता है तो आप लोग मुझसे लाइव जुड़ के अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। तो आप एनरोल कर सकते हैं parcham classes की ऐप पर ही, डिस्क्रिप्शन में हर चीज का लिंक है, सारी जानकारी वहां से ले लेना। अब ये क्वेश्चन मैं आपको करवाऊंगी, क्या है? Which of the following has formulated a scheme Smile Support for Marginalized Individual for Livelihood and Enterprise? ये जो स्कीम है इसका पूरा नाम है Support for Marginalized Individual for Livelihood and Enterprise. ये कौन सी मिनिस्ट्री ने चलाई है? नीति आयोग ने, Health and Family Welfare, Food Corporation of India, Ministry of Social Justice and Empowerment, Ministry of Consumer Affair, Food and Public Distribution. तो आंसर क्या आएगा? Ministry of Social Justice and Empowerment, Ministry of Social Justice and Empowerment, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर आपको देना है कमेंट सेक्शन में। इस क्वेश्चन का आंसर आपको देना है कि SMILE प्रोग्राम जो है वो किससे रिलेटेड है? एजुकेशन सेक्टर से, इंडस्ट्री सेक्टर से, हेल्थ सेक्टर से या पेंशन वेलफेयर से, ठीक है। अभी हमने बात की थी ना कि स्कॉलरशिप वगैरह मिलती है नौवीं से बारहवीं के जो भी ग्रेड के होते हैं उनको स्किल एजुकेशन सब कुछ दिया जाता है। तो आपको देखना है कि कौन से सेक्टर से मेनली ये जुड़ा हुआ है, ठीक है। कमेंट सेक्शन में इसका कमेंट आपको बता देना है। उम्मीद करती हूँ आपको ये स्कीम अच्छे से समझ आ गई है। So thank you so much, मिलते हैं अगली एक इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट स्कीम में। Thank you so much, take care, bye bye.